दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत नए किसानों का रजिस्ट्रेशन किस तरीके से करते हैं? दोस्तों, प्रधानमंत्री किस, मंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत किसानों को सालाना छः हज़ार रुपये, दो दो हज़ार रुपये की किस्त है जो कि चार महीने के बाद मिलती हैं और एक साल के छः हज़ार रुपये मिलते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ कि पीएम किसान निधि योजना के अंतर्गत नए किसानों का पंजीकरण नए तरीके से किस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब नए साल के अंदर नए किसानों का जो पंजीकरण करने का तरीका है उसमें कुछ बदलाव किए गए हैं और आज के इस वीडियो में आपको पूरा लाइव प्रोसेस बताने वाला हूं कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत नए किसान का पंजीकरण आपको किस तरीके से करना है। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं पूरा प्रोसेस। दोस्तों, पीएम किसान में अप्लाई करने से पहले आपको कुछ डॉक्यूमेंट है जो कि स्कैन करके रखने होंगे। तो जिसमें दोस्तों जैसे कि आपको आधार कार्ड फॉर्मल का हाँ, फार्मर का आधार कार्ड है उसको स्कैन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों उसका बैंक की डिटेल्स हैं, अकाउंट डायरी वगैरह उसकी स्कैनिंग कर लेनी है। और उसके बाद उसके ज़मीन की जो लैंड रिकॉर्ड है, नकल वगैरह खतौनी है, तो उसको आपको स्कैन करके अपने सिस्टम में पहले से ही रख देना है। दोस्तों यहाँ पर स्कैनिंग करने के लिए आपको कुछ सेटिंग है अपने स्कैनर में करनी होगी। जैसे कि दोस्तों मेरे पास कैनन का स्कैनर है, तो इसके अंदर दोस्तों जो सेटिंग है मैं आपको बताने वाला हूँ। इस तरीके से आपके पास जो भी अगर स्कैनर है लेकिन उसमें जो सेटिंग करनी है वो आपको कैसे करनी है वो आप देख लेना है। जैसे कि अगर कैनन का है तो आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पीडीएफ वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजोल्यूशन है, इसमें आप जो डीपीआई है इसको चेंज करनी है। तो आपका जो भी प्रिंटर है उसकी सेटिंग में जाके आपको डीपीआई है वो चेंज करके 75 आपको रख देनी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप स्कैनर की डीपीआई है 75 रखेंगे और उसके बाद एक एक करके आप डॉक्यूमेंट को स्कैन करके रख देंगे पहले से। स्कैनिंग करने के बाद दोस्तों आपको अपने डिजिटल सेवा पोर्टल की मदद से आपको जो पीएम किसान निधि योजना की वेबसाइट है उसको ओपन कर देना, लॉगिन कर देनी है। उसके बाद फार्मर रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर फॉर्म है जो कि ओपन हो जाएगा। तो इसके अंदर कुछ बेसिक जानकारी है फार्मर की सारी, जो कि रेड मार्क किया हुआ वो सभी आपको कॉलम भरने अनिवार्य है। तो इसमें दोस्तों लगभग लगभग सभी यहाँ पर रेड मार्क किए हुए हैं। तो सबसे पहले स्टेट ले लेंगे, उसके बाद दोस्तों डिस्ट्रिक्ट का चयन करेंगे, फिर आपको सब डिस्ट्रिक्ट का चयन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने ब्लॉक का चयन करना है। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आपको फार्मर का ब्लॉक ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप विलेज विलेज ले लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप विलेज एंटर कर देंगे। आपका जो भी विलेज है फार्मर का वो आप यहाँ पर से आप डायरेक्टली सेलेक्ट कर देंगे। ये सेलेक्ट कर देने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ फार्मर का नाम जो आधार कार्ड के अंदर लिखा हुआ है ठीक उसी तरीके से आपको यहाँ पर फार्मर का नाम एंटर कर देना है। इसमें दोस्तों आपको ध्यान रखना है, आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार की स्पेलिंग में मिस्टेक नहीं करनी है। जो आधार कार्ड में नाम लिखा है ठीक उसी तरह से आपको यहाँ पर नाम है जो कि फार्मर का एंटर कर लेना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जेंडर ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी ले लेंगे, सोशल कैटेगरी लेंगे। उसके बाद यहाँ पर फार्मर, स्मॉल फार्मर है या फिर उसकी ज़्यादा ज़मीन है तो वो आप ले लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बैंक की आईएफएससी कोड ले लेंगे आप, आईएफएससी कोड लेंगे बैंक की। आईएफएससी कोड के बाद दोस्तों आगे आपको अकाउंट नंबर है वो एंटर करने होंगे। उससे पहले दोस्तों यहाँ पर आईएफएससी कोड एंटर कर देने के बाद ऑटोमेटिकली बैंक, जिस बैंक में खाता है उस बैंक का नाम यहाँ पर आ जाएगा। जैसे स्टेट बैंक का था तो ये स्टेट बैंक आ चुके हैं। तो अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर अकाउंट नंबर है एंटर कर लेने हैं। तो चलिए दोस्तों हम अकाउंट नंबर एंटर कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने पूरी जानकारी है जो कि हेड करके रखी है, यहाँ पर ब्लर करके रखी है, क्योंकि किसी की व्यक्ति की जानकारी यहाँ पर यूट्यूब साझा नहीं करने देता है और अब करनी भी नहीं चाहिए। इसके लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर पूरा ब्लर करके रखा, लेकिन आपको एक एक मैं बता के समझा रहा हूँ कि आपको कौन से कॉलम में क्या क्या लिखना है, तो ये सब चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपको आधार नंबर डाल देना है। फिर आपको यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर फार्मर के हैं जो कि एंटर कर देना है, ये भी मैंडेटरी है। दोस्तों यहाँ पर स्टार मार्क किए हुए सभी कॉलम मैंडेटरी रूप से आपको भरने हैं। ठीक है दोस्तों, मोबाइल नंबर डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, पिन कोड नंबर है, आपके क्षेत्र के पिन कोड नंबर डाल देंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फार्मर के फादर या हस्बैंड का जो भी नाम है, अगर कोई महिला है तो हस्बैंड का नाम डालेंगे और पुरुष है तो आप उनके फादर का नाम डाल देंगे। फिर दोस्तों आपको ये लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी आपको यहाँ पर डाल देनी है, जो खतौनी का खाता नंबर होता है दोस्तों वो खाता नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है। ज़मीन का जो खाता नंबर रहता है नकल के अंदर वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर राशन कार्ड नंबर है जो कि मैंडेटरी है, यहाँ पर राशन कार्ड नंबर एंटर करना मैंडेटरी है, लेकिन इसको आपको अपलोड करने की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आपको राशन कार्ड के नंबर आप डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डीओबी आपको डाल देनी है फार्मर की, तो यहाँ पर जन्म तारीख, महीना, ईयर ये आप डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको आगे एक कॉलम मिलेगा, आप देख सकते हैं यहाँ हमने सबमिट फॉर आधार ऑथेंटिकेशन। तो यहाँ पर दोस्तों आप इसको इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आधार का जो डाटा है वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आधार का डाटा वेरीफाई हो चुका है और आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल का मैसेज आपको आ जाएगा। उसके बाद ज़मीन दोस्तों यहाँ पर उनके सिंगल ऑनर के हैं या फिर जॉइंट ज़मीन है तो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यह ऐड वाला जो बटन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। ऐड बटन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डाल देने हैं, खाता नंबर ज़मीन के। उसके बाद उसके जो खसरा नंबर है वो आपको यहाँ पर एंटर कर देने हैं सेकंड कॉलम में। और उसके बाद लास्ट में आपको कितना हेक्टर उनकी ज़मीन आ रही है तो वो आपको यहाँ पर ज़मीन का जो क्षेत्रफल है वो आपको यहाँ पर हेक्टर में डाल देना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप ज़मीन कितनी है वो आप यहाँ पर हेक्टर में लिख देंगे और उसके बाद दोस्तों आपको ऐड बटन पे क्लिक करके इसको ज़मीन को है जो कि ऐड कर लेना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हमें माफ़ कीजिए दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा खाता नंबर गलत डाल दी थी, थोड़ा सा समय लग चुका है। और अब हम आगे यहाँ पर इसकी जो ज़मीन कितनी है वो डाल देंगे और उसके बाद ऐड बटन पर क्लिक करके इसको ऐड कर देंगे। तो चलो हम क्षेत्रफल यहाँ पर डाल देते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपको क्षेत्रफल डालने के बाद ऐड बटन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से ये ऐड हो जाएगी। तो ज़मीन की डिटेल है जो कि इसके अंदर ऐड हो जाएगी। ऐड हो जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ब्राउज़ करना है। इस ब्राउज़र में आप जाएंगे और अपने जो डॉक्यूमेंट पहले से स्कैन करके रखे हैं तो वो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर दोस्तों अपलोड करने हैं। तो पहले चलिए दोस्तों हम ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारी नकल सबसे पहले ज़मीन की वो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको आधार नंबर यहाँ से सेलेक्ट कर देना है और फिर आपको बैंक की डिटेल है जो कि यहाँ सेलेक्ट कर देंगे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको I accept वाला जो बटन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये टिक मार्क कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेव बटन पे क्लिक करके इसको सेव कर देना है। तो चलिए दोस्तों ये डिटेल हम सेव कर लेते हैं। दोस्तों सेव बटन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर कुछ आ, समय लग सकता है क्योंकि यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट आपने सेलेक्ट किए हैं तो उसको अपलोड होने में थोड़ा सा समय लगता है। तो इसके लिए आपको कुछ समय के लिए यहाँ पर इंतज़ार करना होगा और यहाँ पर बीच में आपको कोई भी बटन है दूसरा प्रेस नहीं करना है क्योंकि अभी ये जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोडिंग का काम अभी चल रहा है। तो इसके लिए आपको एक बार सेव बटन पर क्लिक कर देने के बाद आपको कुछ सेकेंड के लिए यहाँ पर इंतज़ार करना है, इसके सिवा आपको कुछ नहीं करना है। तो जैसे कि हम भी यहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं या डॉक्यूमेंट जो अपलोड हो रहे हैं तो दोस्तों अब तुरंत प्रभाव से यहाँ पर अपलोड हो जाएंगे। तो देखते दोस्तों जैसे डॉक्यूमेंट पूरे अपलोड हो जाएंगे, फाइल सेव हो जाएगी, उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का एक मैसेज शो हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ record record has been enter successfully, तो ऐसा मैसेज आएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, मेक पेमेंट वाला जो नीचे ऑप्शन एक और दिखाई देगा इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों आपको अपने csc की जो आईडी है वो ऑटोमेटिकली यहाँ आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर csc आईडी के पासवर्ड एंटर कर लेने हैं और वैलिडेट पे आपको क्लिक कर देना है। वैलिडेट पे क्लिक कर लेने के बाद आपके जो ट्रांजेक्शन नंबर है पास वॉलेट के और वॉलेट पिन नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर लेने हैं और पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों जैसे पे पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके की रसीद जनरेट होके आ जाएगी और फार्मर का जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप नए फार्मर का रजिस्ट्रेशन csc के माध्यम से PM Kisan Nidhi Yojana के अंतर्गत आप कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो।